नमस्कार दोस्तों आज जो आप तो गाड़ी देख रहे हैं वो है इटियोस गाड़ी है और यह है अतिंदर भाई की गाड़ी है जो शी साथ में बैठे हैं और यह इस गाड़ी के इतने तकड़े फैन है कि इनके पास पहले यह गाड़ी थी उसको निकाली और दुबारा से फिर यही गाड़ी लेकर के आ गए तो ऐसा क्या है इस गाड़ी के अंदर कि वह इतना अट्रक्ट कर रही है इनको तो वह जानने की कोशिश करते हैं पहले तो बात बता देंगे डीजल वेरिंट है यह यह 2017 वेरिंट है तेंदर जनवरी 2017 का है और इस से पहले वाला जो था है इस गाड़ी की लोग टैक्सी में चलाते थे इसको बिजनस परपस कले इस्तमाल करते थे और क्या खूबियां है और क्या कमियां है इस गाड़ी में यह भी जानेंगे अतंदर भाई से तो अतंदर भाई सबसे पहले तो यही बताओ आओ आपकी ऐसी क्या खूबी है कि आ वो भी कम है, अल्मोस्त बाकी गाडियों से, स्पेस खूब है, अगर हम इसको कंपैर करें किसी SUV से या किसी और से दान से, तो SU में भी 5 सीटरी होती है, लेकिन उसके लिए आपको 16 से 17 लाग रुपे खर्च करने पड़ते हैं, बस एक राउंड क्लिरेंस बढ़ा रहता है, अ और माइलेज इसकी अच्छी है, मैंटरेंस कॉस्स नहीं है, और क्या चहिए बताइगे, और AC हीटर है, इसके अंदर defogger पीछे है, अधिस्टिबल, height adjustable seat है, power staining है, चारो power windows है, यह बेस से एक ऊपर वाला वेरियंट है, यह बेस से एक ऊपर वाला वेरियंट है, यह बेस से यह कितना दे रही है, वो 9 AC पे highway पे 27 का अवरेज वो निकालती थी, 26, 27, 26 प्लस ही रहता था उसका, और यह कितना देती है, यह देती है, highway पे 9 AC में आता है, इसका लगबग 24 के आसपास, और AC में आता है 22, 22, 22, 22, आपकी जानकारी के लिए बता दे, जो पहले वाली, इनकी पड़ी है, आइडली यह 5 सवा 5 की मिल जानी चाहिए थी, बट मिरको यह सवा 6 लाग की पड़ी है, विद इन्शोरिंस कराके है, महेंगा लेने का रीजन, रीजन मेरी, यही गाड़ी ही चाहिए थी, अच्छा, मौके का फायदा उठा दिया, सैलर ने, और मात्र अभी 26,000 किलोमेटर चली हुई है, जब इन्होंने ली थी, तब 16,000 चली थी साथ, तब यह 14,500 किलोमेटर चली है, तो उसने इतने कम किलोमेटर में क्यों बेस दी, सर उनका बैटरी का कुछ बिजनस था, तो उन्होंने यह दो गाड़ियां रखी हुए थी, एक से मोडल की एक और ग अपने मैणेजर को दी वे थी, कमपनी ही मेंटेन कर दी थी उस गाड़ी को, तो वो भी मैंने direct कस्टोमर से ही ली थी, पुरानी वाली कितने किलोमेटर में ली थी और कितने किलोमेटर में बेचि आ अपने हुज, यह एक बहुत अच्छा सवाल है, पुरानी वाली मैंने सि सब कुछ और टैंक फुल था उसमें वो किया हुआ मिला था मिरको और वो मैंने बेची तीन साल बाद लगवग 50,000 किलोमेटर चलाने के बाद दो लाग 25,000 रुपे में तो आप कह रहे हो कि सर्विस कोस्ट काफी कम कितने की होती है इसकी सर्विस लगवग 2200 से 4400 रुपे का तोयटा के अंदर जी हां जी टोयटा शोरूम में अंदर और अंतराल के अह 10,000 किलोमेटर हां जी अंतराल 10,000 किलोमेटर का है गोल सा बिल्कुल सा स्टेरिंग दिया हुआ है लेकिन यहां पे थोड़ा सा लगे कि अगरे कुछ दिखाई ने रहा फिर इदर देखना पड़ बिल्कुल और यह जो है उसी परपस कले बनी हुई है यह जूजा भूंबां वाली गाड़ी नहीं है यह जो है यह कब तक निकालने का इरादा नहीं है चाहे मुझे कोई 10,000,000 रुपे भी दे तो भी मैं नहीं दूँगा और अगर आप सोच रहे हैं लेने की तो आपने द इक्रेशन लेवल थोड़ा हाई था और माइलेज भी आई तो यह बताया रभी बिल्कुल बीच का सोधा नहीं होता है वैसी वैसे लग रही है कोई दिक्कत देगी नहीं आपको प्रोब्लम नहीं देगी देगी दिजल बराव चलते जाओ और एक लाग बीस हजार चलाई आपने उसे कोछ दिक्कत ही है डिक्कत नहीं किसी भी तरह इगी काफी लोग बोलते हैं कि यह जो इसका इंजिन है आप कुछ करके आए और गाड़ी चला करके आए बेकार लगी अच्छी लगी आप गाड़ी स्टार्ट करी आप एक जिगे से दूसरी जिगे पहुंच गए सिंपल अपना काम खतम करो और चल दो वह वाला इसाब किताब है इसके जबर्दस्ती इंजन से भी निकालने वाला जो सीन होता है उसमें भी इस्ट्रेस पड़ता है इंजन को लाइफ कम होती है थोड़ा बहुत उससे भी कि चोदासों सीसी का इंजन यह जो लगबख सेवेंटी टू भी असपास पास पावर निकालता है तो आराम आराम से चलाते जा और मैं चलता जाओंगा लगती भी एक नीचे से मतलब कि अगर यह नोर्मल अपने ब्रेकर सुगे रहे इसका इंजाम किया हुआ है पहले जब में हमारे घर के पास कलोनी में ब्रेकर बन गए थे तो एक दो जगे लगी वहां पे तो मेरा दिमाग थोड़ा सा खंगा कि इसका कुछ न कुछ उपाय तो करना बढ़ेगा क्या किया जाए तो मैंने सिर्फ 500 रुपे का खर्चा किया और उपाय मैंने अब आप डिगी आप अब ठीक है पूरा इंटीर बे सिर्फ यही जो है थोड़ा सा ब्लैक सा अपको लगेगा वो भी नहीं देते तो भी सही था लेकिन वह रिफ्लेक्शन शायद उसकी वज़े से इनोंने दे दिया हमें पूरी गाडी में से और कहीं से अवाज नहीं आ रही सिर्फ इस कोर्श अब पुछ खुला पड़ा हूं तंदर जी कभी पहाड साइड में ले गए पिछले साल अगस्त में गाड़ी ली थी मांने अक्टूबर में ही लेकिया था मैं हमार चल अमीरपूर तो यह बता ही फुल लोड में थी या आप अकेले के ते तो सर फुल लोड में थी गाड़ पावर की कम ही महसूस हुए तो बस यही थी कि आप आप से कंड और थर्ड से टॉप चौथा गयर तो लगता ही नहीं हम पर रहा आप यह आप ऐसी गाड़ी ढूड़ रहे तो जिसकी राणिंग बहुत कम हो राणिंग कम हो कम चली मिल जाएं मेरको थोड़ा सा 50 जाजार य बट चलो अपनी अपनी चौई से आपने बताया था कि एक भी इसमें भी कुछ फराग नहीं पढ़ा है यह तो है दोस्त लेकिन इसमें यह वाले जो टोएटा की टियोस वाली स्रीज मेरे को एक यूस क्रोस बड़ी जबरदस लगती है जैसे आपकी जरूरत है उसी सबसे दे चीजें जो सेडान में ही मिल जाए तो फिर ज़रूरत नहीं एक्स्रावैसे करने की बतानी यार वैसे टोएटा ने बंद नहीं करनी चाहिए थी आड़ी यार अरे यह वह जाएगी ना उसमें बेला बेल्टा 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 सुत्रा मॉडल साड़े छहलाग रुपे पॉल न्यू कंडिशन और लंगदी रखनी है तो आपकी चॉइस अच्छी है स्पेस की जरुवत है तो आपकी चॉइस बहुत अच्छी है मतलब 14,000 किलोमेटर चली वी थी इसलिए थोड़े से प्राइस जो है यहां पर थोड़ा सा जस्टिपाई कर रहा है नहीं तो थोड़ा सा महेंगी ही साइड में उठाई थी गाड़ी चे साड़े चेलाग क्या सपास जो है आप लोग और दूसरी गाड़ियां भी देख सकत लेकिन ये एक तरह की नो प्रोब्लम का रहा है कि बस जैसी है ना वैसी ही रहेगी है तो बस चलती रहेगी आपके पास गाड़ी है बस तक से यह वाली चीज वा जाएगी इसका फ्यूल टैंक है इसका 45 लिटर का है यह ब्कुल बेसिक सा इजाविता रहे है यह है तस के अंदर इस गाड़ी के ओपर जाना पसंद करेंगे कोई और गाड़ी लेना पसंद करेंगे वो नीचे लिंक जो स्वरी डिस्क्रिप्शिन के अंदर कमेंट के अंदर वो आप लोग जो है वो कमेंट के अंदर हमें लिख करके ज़रूर बताएगा हमें भी पता चले कि आ जोई डोट डोट के लाएगा आपके लिए रभी कमिशन बता देगा फूरा ठीक है तो जलो दोस्तो ये था आज का हमारा वीडियो के बारे में भाई साब से पूरी बाते पूछी कि क्या कुछ सर्विस कोस्ट आती क्या पोजिटिव क्या नेगिटिव सारे चीजे ठीक है उमीद करते हैं आप लोगों को पसंद आया होगा ये वीडियो और मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स वीडियो के अंदर इसी मेसेश के साथ कि अगर फॉर विलर चलाते हैं तो सीट पल जरू डालीगा टू विलर अगट चलाते हैं तो हेलमेट जरू पहनिएगा जैहिन जै भारत भारत मातला की चे था थैंक यू सो मच अरिंदर भाई थैंक यू सो मच